नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स, एनएचएम द्वारा एक बार फिर से VACANCY यहाँ पे रिलीज़ कर दी गई है। अलग अलग पोस्ट इसमें यहाँ पे शामिल की गई। आप सभी को बताना चाहता हूँ इसमें नर्स के लिए VACANCY यहाँ पे रहेगी, साथ ही साथ काउंसलर की पोस्ट भी इसमें यहाँ पे आ चुकी है, साइकेट्रिक सोशल वर्कर और भी इसमें अन्य पद यहाँ पे शामिल कर लिए गए। नंबर ऑफ VACANCY यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो करीब करीब 110 से भी ज़्यादा पद इसमें यहाँ पे शामिल कर लिए गए हैं। मेल फीमेल, महिला और पुरुष दोनों इन VACANCY के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आप लोगों को ONLINE एप्लीकेशन फॉर्म आपको फिल करना होगा। सबसे पहले आप सभी लोग ये जान लें, इस बार जो वैकेंसीज यहाँ पे जो रिलीज़ की गई, बिल्कुल आप सभी लोग इसमें हेडिंग पढ़ सकते हैं। लिखा हुआ है Orissa state health and family welfare society, department of health and family welfare, government of Orissa. तो उड़ीसा सरकार द्वारा ये रिक्रूटमेंट कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे आ चुका है। कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे अपॉइंटमेंट आपको मिलेगी। अभी हाल ही में ये इन्फॉर्मेशन ऑफिशियली आपको वेबसाइट पे प्रोवाइड कराई जा रही। तो बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, जो पोस्ट इसमें आप जो शामिल की गई VACANCY टेबल में डायरेक्टली इसको यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो पहली जो पोस्ट है क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट की है, इसमें 17 पद है, 40 साल इसमें आप लोगों के लिए उम्र रखी गई, करीब करीब तीस हज़ार रुपये आपको सैलरी मिलेगी। और इस पोस्ट के लिए आपको क्वालिफिकेशन के तौर पे पीजी डिग्री होना आपका ज़रूरी है। साइकोलॉजी या फिर क्लिनिकल साइकोलॉजी के क्षेत्र में 2 साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस है, आप लोग अप्लाई कर दें। इसके बाद सोशल वर्कर के लिए इसमें आप 10 पद शामिल किए गए, 40 साल उम्र रखी गई, करीब करीब तीस हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी। पीजी डिग्री होना आपका यहाँ पे ज़रूरी है संबंधित जो आपके यहाँ पे पोस्ट है, और 2 साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस है, आप लोग भी अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद कोऑर्डिनेटर की VACANCY आ चुकी है, इसमें 3 पद है, 40 साल उम्र रखी गई, करीब करीब तीस हज़ार रुपये आपको सैलरी मिलेगी। आप लोग जो है बी कैंडिडेट्स मीन्स इंजीनियरिंग जो कैंडिडेट्स हैं, बीटेक कैंडिडेट्स हैं, आप लोग भी अप्लाई करें, और एमसीए कैंडिडेट्स भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और एक्सपीरियंस अगर आपके पास है तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पे इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाएंगे। इसके बाद देखिए Nursing के लिए VACANCY है, साइकेट्रिक नर्स की ये पोस्ट है, 26 पद इसमें शामिल कर लिए गए, 40 साल उम्र आप लोगों के लिए रखी गई, अट्ठारह हज़ार सात सौ सत्तर रुपये आपको सैलरी मिलेगी। जो भी कैंडिडेट्स यहाँ पे डिप्लोमा रखते हैं साइकेट्रिक Nursing में, आपके पास यदि 2 साल का कोर्स है, आप लोग अप्लाई करें। और 2 साल का आपको यहाँ पे पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस भी मांगा जा रहा है इसी फील्ड के अंतर्गत। काउंसलर की पोस्ट है, इसमें 61 पद है, 40 साल उम्र यहाँ पर रखी गई, अट्ठारह हज़ार सात सौ सत्तर रुपये आपको सैलरी मिलेगी। और पीजी डिग्री होना आपका यहाँ पे ज़रूरी है इसी फील्ड में। और दोस्तों यदि आपके पास 1 साल का एक्सपीरियंस है इसी क्षेत्र में, आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर दें। इसके लिए अप्लाई आपको किस तरीके से करना है, तो लिखा है To apply online through the above website said. तो दोस्तों जो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है इसके माध्यम से जो है आप लोगों को online एप्लीकेशन फॉर्म आपको फिल करना है। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे रहेगी। लिखा है online application form will be available from eight October to fourteen October. तो सिर्फ आप लोगों को जो है आठ अक्टूबर से चौदह अक्टूबर तक का समय दिया जा रहा है, रात के बारह बजे तक आप सभी लोग जो है अपना अप्लाई कर दें। और दोस्तों जो आप लोगों का एप्लीकेशन फॉर्म online apply करने के बाद प्रिंट आउट जो निकलेगा वो आपको डॉक्यूमेंट्स के साथ सेल्फ अटेस्ट करके आपको भेज देना होगा। तो सभी डॉक्यूमेंट्स आपको सेल्फ अटेस्ट करने हैं और कहाँ पे भेजना है, मिशन डायरेक्टोरेट एनएचएम, ये पूरा आपको एड्रेस बता दिया गया है। इस पते पर आप लोगों का आवेदन पहुंच जाना चाहिए। लास्ट डेट देख लीजिए पोस्ट के माध्यम से, तो पोस्ट के माध्यम से 18 अक्टूबर तक का समय आपका आवेदन पोस्ट के माध्यम से पहुंच जाना चाहिए। तो 14 अक्टूबर तक आप लोग online अप्लाई करें और 18 अक्टूबर तक जो है आप लोगों को ऑफलाइन अप्लाई भी करना होगा। और रजिस्टर्ड पोस्ट के माध्यम से भेजें, स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेजें, कोरियर के माध्यम से भेजें, ये आप लोगों की चॉइस है। और आपको पोस्ट का नाम अपने एनवेलप पे मेंशन करना ये आपको ज़रूरी बोला गया है। तो दोस्तों जो भी इन्फॉर्मेशन थी वो मैंने यहाँ पे कवर की। सिलेक्शन का प्रोसेस भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। जितनी भी पोस्ट यहाँ पे जो शामिल की गई हैं सब में आपका इंटरव्यू आयोजित कराया जाएगा, चाहे नर्स की पोस्ट हो, चाहे कोऑर्डिनेटर की हो, चाहे सोशल वर्कर की हो, साइकोलॉजिस्ट की हो, इंटरव्यू के माध्यम से आप लोगों का इसमें यहाँ पे सिलेक्शन होगा। तो ये अपडेट आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं। एनएचएम के अंतर्गत ये vacancy थी। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें जिससे आगे की vacancy की जानकारी मिलती रहे। वीडियो के नीचे जाके सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर दें, हर vacancy का अपडेट आगे भी पाते रहे। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.